नमस्कार दोस्तों, star iq में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है सुनील और आज 9 नवंबर 2020 के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानेंगे। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और कल आपसे सवाल पूछा था उसका सही जवाब क्या होगा। 7 नवंबर को देश भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 7 नवंबर को देश भर में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आज का पहला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के हजीरा और भावनगर के बीच रोपैक्स फेरी सेवा का उद्घाटन किया है? तो रोपैक्स फेरी सर्विस जो है वो हजीरा और भावनगर के बीच में शुरू किया है, लेकिन ये राज्य कौन सा है? इस राज्य का नाम है गुजरात, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी रिसेंटली किया है और हजीरा से भावनगर के घोघा के बीच में 370 किलोमीटर की सड़क की दूरी घटकर समुद्री मार्ग से 90 किलोमीटर की रह जाएगी। तो ये बातें आपको याद रखनी है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। अब जिक्र हुआ है गुजरात की, गुजरात का, तो गुजरात को मैप में देखिएगा। गुजरात की राजधानी क्या है? गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। राज्यपाल का नाम आचार्य देवव्रत है। पॉपुलेशन 6.27 करोड़ है और मुख्यमंत्री का नाम विजय भाई रूपानी है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। गुजरात में भारत में सबसे ज्यादा जो है वो कपास का उत्पादन होता है। ठीक है, गुजरात में सबसे ज्यादा भारत के अंदर मूंगफली का भी उत्पादन होता है। नर्मदा नदी गुजरात की लाइफलाइन है। अगला क्वेश्चन है, भारतवंशी कमला हैरिस अमेरिका में पहली उपराष्ट्रपति होने के साथ इस पद पर काबिज होने वाली कौन सी साउथ एशियन और अश्वेत बन गई है? तो ऐसा पहली ही है ये, ठीक है, पहली उपराष्ट्रपति है, पहली साउथ एशियन अश्वेत महिला बनी है ये, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है। और अभी रिसेंटली आप सभी को पता ही है कि यहाँ पे जो बाइडन जो है वो चुनाव जीते हैं। हालांकि एक आगे क्वेश्चन आएगा तो बताऊंगा आपको मैं। 56 साल की है कमला और इनके पिता जमैकन, इनकी माँ भारतीय थी और इससे पहले अमेरिकी महिला इस ऊंचाई तक कोई नहीं पहुंची है, ये पहली ही ऐसी है जो इस ऊंचाई तक पहुंच पाई है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इनको बधाई दी है। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस मंत्रालय का नाम बदलकर ministry of ports shipping and waterways रखने की घोषणा की है? तो ministry of ports shipping and waterways रखने की घोषणा की है शिपिंग मंत्रालय का नाम। ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली शिपिंग डिपार्टमेंट का नाम बदल दिया है और शिपिंग मंत्रालय जो है वो पोर्ट और वाटरवेज से जुड़े कार्य भी करता है, इस वजह से जो है इसका नाम अभी बदला गया है।
गुजरात के मैरीटाइम यूनिवर्सिटी इसके लिए एक एक्सपर्ट तैयार करेगी, ठीक है, कि जो है किस टाइप का इसका जो है इसमें मैन पावर की आवश्यकता होगी, किस टाइप से इसमें व्यापार या कारोबार जो है उसको ट्रेंड में लाया जा सकता है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा तैयार दुनिया के टॉप वैज्ञानिकों की लिस्ट में भारत के किस आईआईटी इंस्टीट्यूट के 22 शोधकर्ता यानी कि जितने भी रिसर्च हैं या साइंटिस्ट हैं उनको जगह मिली है। तो इस आईआईटी का नाम है आईआईटी गुवाहाटी, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा तैयार इस लिस्ट में जो है एक लाख से भी ज्यादा साइंटिस्ट के नाम शामिल है, जिसमें जो है आईआईटी जो है गुवाहाटी इसके 22 साइंटिस्ट हैं, इनके नामों को जगह मिली है। अब आईआईटी गुवाहाटी इसकी स्थापना कब हुई है? अगस्त 2013 के अंदर हुई है, असम के अंदर पड़ता है, गुवाहाटी क्षेत्र ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। अगला क्वेश्चन, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडेन अमेरिका के कौन से राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति चुने गए हैं। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, आप सभी को पता है। बहुत ही तगड़ी जीत इन्होंने हासिल की है। अब तक के अमेरिकी इतिहास में सबसे ज्यादा वोट जो है इन्हीं को ही मिले हैं। आने वाले 20 जनवरी 2021 को ये राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे, ठीक है। 77 साल के हैं ये और ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के रूप में जो है वो शपथ लेंगे। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा कि 9 नवंबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 9 नवंबर को दुनिया भर में विश्व उर्दू दिवस मनाया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। यह दिवस उर्दू के प्रसिद्ध शायर मोहम्मद इकबाल का जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है हर साल 9 नवंबर को। भारत की प्रमुख जल विद्युत कंपनी जिसका नाम है एनएचपीसी लिमिटेड का हाल ही में कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो इसका स्थापना दिवस मनाया गया है छियालीसवां, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। इस कंपनी का मतलब है हाइड्रोलिक पावर जनरेशन कंपनी और इस कंपनी की स्थापना 1975 को हुई है। हेडक्वार्टर इसका फरीदाबाद हरियाणा के अंदर स्थित है, ठीक है। और इससे रिगार्डिंग जो है यहाँ पे 2019-20 से जितने भी उत्कृष्ट कार्य जिस व्यक्ति ने किए हैं उनको विजेताओं को भी जो सम्मानित भी किया गया है इस डिपार्टमेंट के थ्रू। आगे जाते हैं तो हाल ही में केंद्र सरकार की वन रैंक वन पेंशन योजना को कितने साल पूरे हो गए हैं? तो इस योजना को 5 साल पूरे हुए हैं। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आज से 5 साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के एक ऐतिहासिक कदम के लिए जो है वन रैंक वन पेंशन ये योजना शुरू की थी, जिसके तहत देश के रक्षा करने वाले सैनिकों के बेहतर भविष्य के लिए फैसला लिया गया था। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा क्या कि इनमें से किस मिशन और के साथ में जो है S I R I U S रूस ने जो है Russia has launched A I M S I R U S 3.0। तो रशिया ने अभी हाल ही में एम सीरीज 3.0 लॉन्च किया है। किस मिशन के तहत लॉन्च किया है? तो इस मिशन का नाम है अटल नो मोशन मिशन, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन सही है, अटल इनोवेशन मिशन इसे हम लोग इंग्लिश में कहेंगे तो ज्यादा ठीक रहेगा, याद करना भी आसान रहेगा इसे।
और इसे लॉन्च तो कर दिया गया है अभी 3.0 इस मिशन का नाम है। इस मिशन के उद्देश्य ये है कि जितनी भी टेक्निकल चीज़ें होती हैं उनको थोड़ा सा एडवांस लेके आना या टेक्निकल चीज़ों में बदलाव करना और बाकी डेवलप्ड कंट्री की तरह इंडिया के अंदर भी जो है बहुत ज़्यादा जो है टेक्नोलॉजी में विस्तार किया जा सके। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में से किस क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एल्टन चिगुम्बुरा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो चिगुम्बुरा जो है वो जिम्बाब्वे क्रिकेट टीम से संबंधित है। सी ऑप्शन सही है जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। 10 नवंबर को रावलपिंडी में टी ट्वेंटी मैच के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह देंगे ये। 2004 में इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था इन्होंने। 16 साल के क्रिकेट करियर के अंदर जो है इन्होंने दो सौ, 213 वनडे मैच खेले हैं। चलिए इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपके लिए क्वेश्चन है, सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा को किसने नए मुख्य सूचना आयुक्त की शपथ दिलाई है? अनिल बैजल, रामनाथ कोविंद है, प्रहलाद सिंह, नरेंद्र सिंह है। चलिए इसी के साथ लेक्चर समाप्त। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ। star iq YouTube channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।